हेलो, नमस्ते एंड welcome. आपका स्वागत है StudyIQ में। आप हैं मेरे साथ सुप्रिया के साथ, और आज हम पर्यावरण और पारिस्थितिकी में ही जो हम पिछली क्लास में कर रहे थे वो था पर्यावरण संरक्षण नहीं, हम लोग कर रहे थे जैव विविधता संरक्षण। तो हम उसी में थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आज हम जो अन्य प्रकार के इन सीटू तरीके हैं, याद है एक्स सीटू और इन सीटू, जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि ये एक्स सीटू क्या होता है और इन सीटू संरक्षण क्या होता है। तो इन सीटू कंजर्वेशन या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि जो हम किसी का संरक्षण करते हैं उसी जगह पे जहाँ पे वो पाए जाते हैं नेचुरली, तो उस संरक्षण में हमने पिछली बार राष्ट्रीय पार्क यानी नेशनल पार्क्स के बारे में पढ़ लिया था। इस लेक्चर में हम लोग जो अपने अभ्यारण्य होते हैं, Wildlife sanctuaries होती हैं, उसके बारे में, Biosphere Reserve जो कि आपके जैव आरक्षित क्षेत्र होते हैं उनके बारे में, थोड़ा सा <laughs> टाइगर अगर देख पाए तो हम लोग टाइगर रिजर्व्स के बारे में भी देखेंगे, लेकिन टाइगर रिजर्व्स के बारे में मैं सोच रही हूँ कि एक अलग से ही चैप्टर बना दूं, लेकिन देखते हैं हम इसको अगर आज के लेक्चर में कर पाए तो आज इसको भी करेंगे। और साथ में जो अपने सेक्रेड ग्रूव्स होते हैं, ठीक है, जो अपने पवित्र उपवन होते हैं, उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अब हम शुरू करते हैं। मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं कि आप जिस स्टेट से हैं उस स्टेट में सबसे बड़ा, ठीक है, सबसे लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा पाया जाता है और सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क कौन सा पाया जाता है। फिर से सुन लो, आप जिस स्टेट को बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम लिखिएगा, अपना नाम लिखिएगा और साथ ही साथ आपकी स्टेट में सबसे लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है, सबसे बड़ा यानी राष्ट्रीय पार्क कौन सा है और सबसे छोटा यानी स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है, ये आप जरूर बताइएगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं, ये हमने लास्ट टाइम देख ही लिया था, हमने प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के बारे में बात कर ली थी और आज हम बात करेंगे आपके वन्य जीव अभ्यारण्य यानी Wildlife sanctuaries के बारे में। देखो नाम से समझ में आता है कि ऐसा एक एरिया जो कि सेंचुरी है, ठीक है, जो कि एक अभ्यारण्य है किसका, वाइल्ड लाइफ का, ठीक है, जहां पे आप क्या करना चाहते हो अंत में एक ऐसा एरिया जहां पे आप एनिमल्स को, वाइल्ड लाइफ को, जैव विविधता को जैसे वो पाई जाती है, ठीक है, जैसे वन्यजीव पाए जाते हैं, जैसे वो अपने आप नेचुरल एनवायरनमेंट में रहते हैं, वैसे ही आप उनका संरक्षण करना चाहते हो विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है। और हमेशा याद रखना, चाहे वो नेशनल पार्क हो या Wildlife sanctuary, जैसे नेशनल पार्क में तो हमने साफ साफ बोला था कि कोई भी गतिविधि अलाउड नहीं है अगर आप चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो होता है उस स्टेट का, उससे परमिशन नहीं लेते। तो जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप जिस स्टेट से हो उस स्टेट का चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन इस समय कौन है, ठीक है, उनका कोई नाम होगा, वो कोई व्यक्ति होंगे, तो उनका नाम कौन है ये जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो वैसे ही आप देखोगे जो Wildlife sanctuaries होती हैं वहां पे भी आप किसी वन्य जीव को ना ही कैप्चर कर सकते हो, ना ही उसकी हंटिंग कर सकते हो, ना पोचिंग कर सकते हो, ना उसकी किलिंग कर सकते हो, ठीक है। जैसे हमने देखा था कि हमारे यहाँ पे 106 नेशनल पार्क थे, याद है, और मैंने आपको बताया था कि कैसे आपका जो डेटा है कुछ साइट्स पे अपलोड नहीं हुआ है, अपडेट नहीं हुआ है, जबकि वो भी सरकारी ही वेबसाइट्स हैं, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि जो सोर्स से आप पढ़ रहे हो वो अपडेटेड हो, तो अपडेटेड सोर्स से पढ़ना बहुत जरूरी है। तो वैसे ही आप देखोगे कि अगर हम Wildlife sanctuaries की बात करें तो इंडिया में लगभग पांच, पांच सौ पैंसठ, आप देखोगे वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो करीबन 3.73%, इसको मैं जनरली ऐसे याद करती हूँ, 3.8% के आसपास जो एरिया होता है हमारी कंट्री का उसको ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है। अगर मैं लार्जेस्ट वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करूं तो ऑब्वियसली वो जो कच्छ में आपको मिलेगा डेजर्ट वाइल्ड लाइफ वाला इलाका, वो वाला हो जाएगा। और सबसे जो स्मॉलेस्ट अभ्यारण्य है वो है आपका मयूरेश्वर Wildlife sanctuary, जिसका एरिया बहुत ही ज्यादा कम है, पॉइंट जीरो समथिंग में आता है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव से और अपने खुद के पर्सपेक्टिव से पता होना चाहिए वो ये है कि एक राष्ट्रीय पार्क और एक वन्य जीव अभ्यारण्य में क्या अंतर होता है, ठीक है। देखो सबसे पहली बात है कि नेशनल पार्क में कोई एक्टिविटी नहीं अलाउ होती। देखो Wildlife sanctuary और नेशनल पार्क दोनों में ही कोर बफर स्ट्रैटेजी चलती है कि एक तो कोर इलाका होता है और एक बफर इलाका होता है, लेकिन नेशनल पार्क में कोई भी गतिविधि अलाउड नहीं होती है। Wildlife sanctuary में थोड़ी ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड होती है, क्योंकि जनरली आप देखोगे ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य होते हैं ये कोई गाँव के या ह्यूमन सेटलमेंट के आसपास होते हैं, तो वहां पे आप कंप्लीटली वहां से जो ह्यूमन हैबिटेशन होते हैं उसको हटा नहीं पाते, वहां की जो डेली एक्टिविटीज होती है वो आप पूरी तरीके से प्रोहिबिट नहीं कर सकते, इसलिए कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज हमेशा एक अभ्यारण्य में अलाउड होती हैं, ठीक है। जनरली आप देखोगे नेशनल पार्क जो होता है वो अपना फ्लोरा फौना जूलॉजिकल जियोमॉर्फोलॉजिकल बहुत सारे इसकी वजह से हो सकता है, लेकिन जो वन्य जीव अभ्यारण्य होता है वो मोस्टली आप देखोगे किसी एक पर्टिकुलर स्पीशीज फोकस हो सकता है, ठीक है। नेशनल पार्क को मैंने आपको बताया था कि घोषित स्टेट गवर्नमेंट भी कर सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कर सकती है, लेकिन इसका प्रॉपर गजट में नोटिफिकेशन निकलता है, ठीक है। ये जो अपना सरकारी गजट होता है ना, जहाँ पे सर्कुलर्स वगैरह आते हैं, वहां पे प्रॉपर नोटिफिकेशन निकलता है कि आज से इतना इतना एरिया इस इस बाउंड्री के अंदर अंदर नेशनल पार्क कहलाया जाएगा। मतलब इसकी एक प्रॉपर फिक्स्ड बाउंड्री होती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि Wildlife sanctuary की प्रॉपर फिक्स्ड बाउंड्री हो, ठीक है। आप देखोगे नेशनल पार्क जो होता है जनरली कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्लोज रहता है, पब्लिक को इतना ओपन नहीं होता, लेकिन अभ्यारण्य जो होते हैं जनरली ओपन रहते हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आप किसी नेशनल पार्क को मतलब हटाना चाहते हो, उसकी बाउंड्री को शिफ्ट करना चाहते हो, उसके एरिया को कम करना चाहते हो, तो ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन एक सेंचुरी को आप बाद में नेशनल पार्क का दर्जा दे सकते हो। देखो आप ऐसे समझो कि कोई एरिया सेंचुरी था, उसको बाद में नेशनल पार्क बना दिया गया, क्योंकि सेंचुरी में बहुत सारी एक्टिविटीज अलाउड थी, पर आपको लगा कि हमें और ज्यादा संरक्षण की जरूरत है और ज्यादा प्रोटेक्शन की जरूरत है, तो आपने क्या करा, उसको आगे उसका स्टेटस अपग्रेड कर दिया। लेकिन नेशनल पार्क से अगर Wildlife sanctuary में जाओगे तो आप अपना स्टेटस डाउनग्रेड करोगे, ठीक है, ये पता होना चाहिए। ये थोड़ा सा स्ट्रिक्टर वाला हो जाएगा, ये थोड़ा सा कम स्ट्रिक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मैं पहले आपको ऑनलाइन दिखाऊंगी कि आपको Wildlife sanctuaries कहाँ से देखनी है, फिर आप ये देखेंगे कि आपकी स्टेट में पर्टिकुलरली कितनी सेंचुरीज आती हैं, ठीक है। इसके बाद आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे कि आप जिस स्टेट से हैं वहां पे लार्जेस्ट Wildlife sanctuary कौन सी है और स्मॉलेस्ट Wildlife sanctuary कौन सी है, ठीक है। ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं।
और उसके बाद आप बेसिकली क्या करेंगे, अगर आपकी स्टेट में कोई लेटेस्ट 2020, 21 या 22, ठीक है, इन तीनों सालों में अगर कोई अभ्यारण्य घोषित किया गया है तो उसके बारे में आप जरूर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे, ठीक है। वैसे मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, हम लोग स्टेट वाइज अलग से इंफॉर्मेशन लेके आएंगे, पर उसको लाने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। लेकिन अगर अभी हम कोशिश कर रहे हैं कि मोस्टली इस हफ्ते में ही वो भी लॉन्च हो जाए, लेकिन अगर नहीं हो पाया किसी कारणवश और आपका एग्जाम अगर अभी आ रहा है तो आप प्लीज इस एक्सरसाइज को जरूर कीजिए, ठीक है। किसी चीज को भी चांस के भरोसे छोड़ के मत जाइए, कोशिश कीजिए कि आप चीजों को पहले से ही कंट्रोल में रखें, ठीक है। तो यहाँ पे हमने थोड़ी सी नई वाली जो Wildlife sanctuaries आई है वो डाली है, लेकिन इसके पहले हम लोग एक बार ऑनलाइन चेक करेंगे। तो ये पहुंचे हम गूगल बाबा पे, और गूगल बाबा पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखो वापस से हम लोग वही एनविस वाले डेटाबेस पे आ गए, जैसे मैं आपको हमेशा बताती हूँ। देखो सबसे पहले आप एनविस की डेटाबेस देखा करो, फिर उसके बाद आप दो तीन डेटाबेस और चेक किया करो, क्योंकि अगर एनविस में अपडेटेड डेटा है तो आपको और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर एनविस में डेटा अपडेटेड नहीं है तो फिर आपको एक दो वेबसाइट्स और चेक करने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे वापस से हम एनविस की डेटाबेस पे गए। यहाँ पे आप देखो कि बहुत सारे साइड में आपके लेफ्ट हैंड साइड पे कुछ मेंशन कर रखा है। यहाँ पे आप Wildlife sanctuaries पे क्लिक करोगे, जब आप क्लिक करोगे तो एक ऐसा पेज ओपन होता है। अब इसमें क्या है कि देखो केदारनाथ जो Wildlife sanctuary है ये वहां का फोटो किसी ने ले रखा है, ठीक है। तो ये Wildlife sanctuary सबसे पहले तो होती क्या है, ये डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। कोई भी एक एरिया जो या तो रिजर्व फॉरेस्ट था या किसी टेरिटोरियल वाटर के अंदर आता है, जिसको स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, चाहे तो नोटिफाई कर सकती है एज अ सेंचुरी। अगर इसमें भी वही ecological, faunal, floral, geomorphological, zoological ऐसी कोई महत्ता वाली चीजें हैं जिनको प्रोपोगेट या संरक्षण करने से हमें एनवायरमेंट, उनको उसी एनवायरमेंट में सुरक्षित करने से हमें फायदा मिलता है, ठीक है। इसके अंदर याद रखना नेशनल पार्क में था कि कोई भी एक्टिविटी अलाउड नहीं है। यहाँ पे देखो कुछ एक्टिविटीज अलाउड हैं जिनका मेंशन आपको ऑलरेडी जो अपना अधिनियम है उन्नीस सौ बहत्तर वाला उसके अंदर मेंशन किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने आपको क्या बताया 565, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कितनी दे रखी है फाइव, सिर्फ पांच सौ कितनी तिरपन, 553 Wildlife sanctuaries ही मेंशन कर रखी है, जो नहीं है सही, क्योंकि देखो लास्ट अपडेट कब हुआ है 2019 में, और फिर उन्होंने इसके हिसाब से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 2020 के हिसाब से लास्ट अपडेट किया था, और यहाँ पे नीचे जाते जाओगे जाते जाओगे क्योंकि 500 एंट्रीज है तो टाइम लगेगा, तो ये देखो 566, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे 566 सेंचुरीज यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर रखी है, ऊपर उन्होंने 553 लिख रखा है, वो अपडेट नहीं किया है, लेकिन ये वाली जो टेबल है उन्होंने अपडेट कर दिया है दिसंबर 2020 के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपनी स्टेट का देख सकते हो, जैसे इन्होंने स्टेट वाइज दे रखा है और अल्फाबेटिकली अरेंज्ड है, तो आप अपनी स्टेट को आसानी से ढूंढ सकते हो। यहाँ पे भी ईयर दे रखा है कि कौन सी ईयर में नोटिफाई हुई है और क्या उसका एरिया है। अब यहाँ से आप एक काम कर सकते हो, आप करोगे कंट्रोल एफ अपने कंप्यूटर में, ठीक है, और वहां टाइप करोगे 2020, ये दिख रहा है यहाँ पे 2020, तो 2020 के नाम पे यहाँ पे सिर्फ एक आ रहा है, ठीक है।
ये वाला, तो इसका मतलब है कि 2020 में कुछ नहीं आया। फिर 2019 टाइप करो, फिर देखते हैं कि कौन, अब ये देखो 2019 जब मैंने क्लिक किया तो ये बता रहा है कि 2019 में ये वाली सेंचुरीज को नोटिफाई किया गया है, देख रहे हो यहाँ पे। तो आपको सारी 2019 में जो नोटिफाई करी गई है यहाँ पे इजीली मिल जाएंगी, ठीक है। ये देखो ऐसे ही आप आराम से इसमें से ढूंढ सकते हो कि कौन सी नई सेंचुरीज हैं जो इस वक्त नोटिफाई करी गई है, ठीक है। वैसे देखो इसमें बहुत टाइम लग जाता है कई बार, लेकिन आपको सिर्फ अपनी स्टेट के हिसाब से पढ़ना है तो आप आसानी से यहाँ से इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, ठीक है। ये तो एक तरीका हो गया Wildlife sanctuaries को देखने का। अब जैसे मैं हमेशा आपको बताती हूँ, यहाँ पे आप क्या करोगे, टाइप करोगे Wildlife sanctuary PIB, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये देखो ये पीआईबी की लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है जिसमें हाँ जिसमें वो ये बता रहे हैं कि कोई जो दो सेंचुरीज थी अब उनको टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया गया है। तो ये अपने काम का अभी नहीं है क्योंकि हम टाइगर रिजर्व के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं। जब हम टाइगर रिजर्व के बारे में पढ़ेंगे तो आप देखोगे वहां पे वो काम का हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नाइट स्काई सेंचुरी बनाई जा रही है लद्दाख में। अब ये नाइट स्काई सेंचुरी क्या होती है, बेसिकली जहाँ पे आप नाइट के टाइम पे चाहते हो कि मिनिमम लाइटिंग रहे ताकि आप आसमान में जो तारे हैं, जो एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमिनाज हैं, वो आप आसानी से देख सको। ये अपने से रिलेटेड नहीं है बट मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पे दिख रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। अब इस पे क्लिक करोगे तो ये 7 जनवरी का पोस्ट है 2022 का। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ बता रखा है कि भाई चीतास वगैरह जो है वो कौन सी सेंचुरी में आने वाले हैं। तो वो कूनो पालमपुर जो Wildlife sanctuary थी ये उसकी इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अभी अपना विकीपीडिया आ गया, तो विकीपीडिया पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम Wildlife sanctuary in India, ठीक है। अब यहाँ पे गए, ये वाला पेज खुलेगा अपना विकीपीडिया वाला, ठीक है। अब ये देखो पहले तो बता रखा है कि क्या डेफिनेशन है, कितना प्रोटेक्टेड एरिया है। अब यहाँ पे देखो 2017 में कितने थे, लेकिन अभी अपने यहाँ पे बढ़ गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने फिर से वही मेंशन कर रखा है, स्टेट वाइज अगर जाओगे तो सारी स्टेट्स का ऑलमोस्ट उन्होंने मेंशन कर रखा है। जैसे राजस्थान में अगर आप देखोगे तो 24 है यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं, ठीक है। तो ऐसे करके आप पूरी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। उसके अलावा याद है मैंने आपको एक wild life institute of India की वेबसाइट बताई थी, यहाँ पे अगर आप जाओगे तो इसमें देखो राइट हैंड साइड पे जाना है, यहाँ पे Wildlife sanctuaries का पेज दिखा रहा है, इस पे क्लिक करो। अब यहाँ पे देखो ये है लेटेस्ट इंफॉर्मेशन जो बोल रहा है कि 565 अपने यहाँ पे Wildlife sanctuaries एग्जिस्ट करती है, 3.73% अपने आ, उसका ऑक्यूपाई करती है। और यहाँ पे क्या है, स्टेट वाइज आपको नंबर दे रखा है, तो यहाँ से आप इजीली देख सकते हो कि कौन सी स्टेट में मैक्सिमम Wildlife sanctuaries हैं। जैसे आप ये देखोगे कि इंडिया में कौन सी स्टेट है जिसमें मैक्सिमम नेशनल पार्क देखने को मिलते हैं, तो वो जरा देखो यहाँ पे।
एक बार नेशनल पार्क्स का देखते हैं, ठीक है। आई थिंक मध्य प्रदेश होना चाहिए और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड दोनों, दोनों में नौ नौ है, ठीक है। या मध्य प्रदेश में देखो ग्यारह है, बढ़ गया है यहाँ पे, हाँ तो मध्य प्रदेश में ग्यारह है, तो ये आप देखोगे हाईएस्ट नंबर हो जाएगा किसी भी स्टेट में जहाँ पे आपको नेशनल पार्क देखने को मिलते हैं, ठीक है। वैसे अगर हम Wildlife sanctuaries देखें तो आ, तो यहाँ पे आप देखोगे गुजरात में तेईस Wildlife sanctuaries है, उससे ज्यादा आ, आपको यहाँ भी देखने को मिलेगी। पैंतीस कर्नाटका में, फोर्टी नाइन महाराष्ट्र में, जो कि काफी ज्यादा है। फोर्टी नाइन से देखो अगर कोई और ऊपर नंबर मिल रहा है तो नाइन्टी फोर ये रहा। तो अंडमान एंड निकोबार, देखो मैं वही कह रही हूँ, एक में नेशनल पार्क ज्यादा है और एक में Wildlife sanctuaries. ये चीजें बहुत फैक्चुअल है जो आपको पता होनी चाहिए। और क्योंकि आप देखोगे कोई एक नया एरिया आपने नेशनल पार्क घोषित कर दिया, उसको Wildlife sanctuary का दर्जा दे दिया, तो उससे क्या होता है कि फिर आपका फैक्ट फिगर्स बदलते रहते हैं, तो वो आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है। तो अंडमान एंड निकोबार में नाइन्टी फोर Wildlife sanctuaries है, state with highest number of wildlife sanctuaries, और state with highest number of national park आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा ग्यारह, ठीक है। अगर हम परसेंटेज एरिया वाइज देखें कि भाई कौन सी स्टेट में कितना परसेंटेज एरिया आप देखोगे नेशनल पार्क ने ऑक्यूपाई किया है, तो उसका आंसर अलग हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो बाईस ये वाला है, बाईस से ऊपर कुछ है क्या? नहीं, तो यहाँ पे आप देखोगे चंडीगढ़ निकल के आ रहा है, जहाँ पे उस स्टेट का या उस क्या यूनियन टेरिटरी का बाईस प्रतिशत हिस्सा जो है वो दो ही सेंचुरीज है, लेकिन वो स्टेट इतनी छोटी है कि उसका काफी ज्यादा पोर्शन जो है वो सेंचुरी में चला गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको इजीली पता लग जाएगा कि आपकी स्टेट में कितनी Wildlife sanctuaries है और उनके बारे में जो आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आप इस विकीपीडिया पेज पे क्लिक कर करके आप इस इजीली निकाल सकते हो। देखो सबकी लिंक्स दे रखी है, ऑलमोस्ट सबकी लिंक्स है, तो आप इजीली यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ऐसे आप क्या करोगे, जो भी Wildlife sanctuaries अपनी आई है वो आप आसानी से यहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन टाइप करेंगे लेटेस्ट Wildlife sanctuaries इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, ठीक है। आ, आपको बहुत सारा ये भी मिल जाएगा कि ऊपर ऊपर से अगर आप देखोगे इससे आपको ये पता लग जाएगा कि अगर आपकी स्टेट में कोई Wildlife sanctuary से रिलेटेड प्लान बनाए तो, या वहाँ पे कोई नया ट्रांसलोकेशन किया जा रहा है, ठीक है, या वहाँ पे अगर और कोई हरकत हो रही है तो, ठीक है, यहाँ से आप इजिली निकाल सकते हो। और वैसे आप ये देख सकते हो कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू में कौन सी Wildlife sanctuaries आई हैं। ये देखो रामगढ़ Wildlife sanctuary जो इंडिया का फिफ्टी सेकेंड टाइगर रिजर्व है, ठीक है, जिसपे हमने एक इन शॉर्ट भी बनाने की कोशिश करी थी। ये देखो आप, ये फर्स्ट दिसंबर का आर्टिकल है StudyIQ का ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Wildlife sanctuaries के बारे में स्टेट वाइज यहाँ पे मेंशन कर रखा है। फिर यहाँ पे स्टेट वाइज नाम भी बता रखे हैं Wildlife sanctuaries के, ठीक है, इजिली आप नीचे से देख सकते हो। और इसमें कुछ आपको Wildlife sanctuary से रिलेटेड एफएक्यूज भी दे रखे हैं, ठीक है। तो आप ऐसे करके आसानी से अपना Wildlife sanctuaries का पोर्शन जो है वो यहाँ से कवर कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने क्या करा है, एक दो Wildlife sanctuaries बताई, जैसे 2020 में केरला की एक करीम पूजा करके Wildlife sanctuary है, वो उसको घोषित किया गया था, तो उसके बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे लिख दिया है। वैसे ही आप देखोगे मेघमलाई Wildlife sanctuary हो जाएगी जो आपके तमिलनाडु में आती है। देखो जो आ, दो स्टेट्स हैं जिसमें आप देखोगे नाम ऑलमोस्ट सिमिलर से होते हैं, उनमें कंफ्यूजन भी बहुत ज्यादा होता है। तो जैसे ये मेघमलाई वाला हो जाएगा, क्योंकि आपको लगेगा कभी केरला में है या तमिलनाडु में, तो इनको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। वैसे ये कि आप देखोगे खोंगजेंग खोंग जैन गंबा Wildlife sanctuary हो जाएगी जो मणिपुर स्टेट में लाई करती है, और यहाँ पे कुछ आपको रेप्टाइल्स वगैरह देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका Wildlife sanctuary या वन्य जीव अभ्यारण्य वाला जो पोर्शन था वो हल्के से हमने कवर कर दिया। स्टेट वाइज तो एक बार थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा और उसके अलावा हम भी अलग से लेके आएंगे। फिर आते हैं आपके दो तरीके के और एरियाज जो प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के अंदर ही आते हैं या फिर आपके संरक्षित क्षेत्र का जो नेटवर्क होता है उसके अंदर आते हैं, वो है आपका कंजर्वेशन रिजर्व और एक है आपका कम्युनिटी रिजर्व, ठीक है। क्या क्या है, एक है आपका कंजर्वेशन रिजर्व और एक है आपका कम्युनिटी रिजर्व, यानी एक है आपका संरक्षण वाला क्षेत्र और एक है आपका सामुदायिक आरक्षित क्षेत्र, ठीक है। अब इनमें फर्क क्या होता है, देखो फर्क कुछ नहीं है। एक तो होता है कि आपने कोई एरिया ले लिया और उसको सरकार ने लीगली नेशनल पार्क या Wildlife sanctuary घोषित कर दिया, ठीक है। अब एक सपोज करो कोई ऐसा एरिया है जो नेशनल पार्क के या तो हो सकता है थोड़ा सा बाहर का एरिया हो या दो नेशनल पार्क के बीच का एरिया हो, ठीक है, या फिर हो सकता है कोई अलग से एक ऐसा एरिया हो जहाँ पे बहुत सारी आपको बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता देखने को मिलती है, लेकिन कम्युनिटी जो है उसको प्रोटेक्ट करती है, कम्युनिटी वहां पे रहती है, मतलब कम्युनिटी का और उस वाइल्ड लाइफ का, उस वन्य जीव का आपस में एक दूसरे से गहरा नाता है। तो आप एकदम से यहाँ पे पूरा ह्यूमन इंटरेक्शन जो है वो खत्म नहीं कर सकते, प्रोहिबिट नहीं कर सकते। तो ऐसे एरियाज को अगर आपको संरक्षित करना है तो सरकार क्या करती है, इनको या तो कंजर्वेशन रिजर्व का दर्जा देती है या इनको कम्युनिटी रिजर्व का दर्जा देती है। ये दोनों ही दर्जे आपको जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जो अपना अधिनियम है, ठीक है, संरक्षण का वन्य जीव के जो 1972 में आया था, उसके अंदर इनका नाम मेंशन किया गया है। फर्क क्या है इन दोनों में कि कंजर्वेशन रिजर्व में जो ये लैंड होता है, ये जो जमीन होती है जिसपे आप देखोगे ये वन्यजीव है, तो ये जमीन जो होती है ये सरकारी होती है, लेकिन यही जमीन अगर या तो किसी प्राइवेट इंडिविजुअल की हो या किसी कम्युनिटी की हो, आपस में एक कॉमन ओनरशिप हो, तो उसको फिर हम कम्युनिटी रिजर्व का दर्जा देते हैं, ठीक है। तो बेसिकली एक ऐसे एरिया जो या तो आप देखोगे किसी national park wildlife sanctuary के बाहर का एरिया, ठीक है, बफर से भी बफर बफर से भी बाहर का एरिया जो उसका भी बफर की तरह एक्ट करता है, ताकि ऐसा नहीं हो कि बिल्कुल ही मतलब नेशनल पार्क या खत्म हुआ और यहीं पे हमने बस बड़े बड़े माले और बिल्डिंग्स बनाना शुरू कर दिए तो बस हो गया ना कल्याण, वैसे नहीं। तो आप क्या करते हो, थोड़ा सा इसके आसपास का एक से दस बीस किलोमीटर का एरिया जो होता है उसको फिर थोड़ा सा बफर रखते हो और उसके बाद आप देखोगे ह्यूमन हैबिटेशन शुरू होती है। तो लेकिन इस एरिया को भी प्रोटेक्शन करने की जरूरत है ना, नहीं तो आप देखोगे ह्यूमंस हम तो है ही लालची, हम वहां पे जाके अपना बसेरा बसाना शुरू कर देंगे, ठीक है, और फोटोज क्लिक करना शुरू कर देंगे सुबह शाम। तो इसलिए क्या होता है कि यहाँ पे फिर आप कंजर्वेशन रिजर्व या कम्युनिटी रिजर्व लेके आते हो। भाई कोई दो नेशनल पार्क है, अभ्यारण्य है, ठीक है, कोई दो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है, उनके बीच का अगर कुछ हिस्सा है जहाँ पे आपको लगता है कि वन्य जीव बार बार आपको मिलते रहते हैं, तो उसको भी आप क्या करते हो, थोड़ा सा प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हो, ठीक है।
समझ में आ गया? तो कंजर्वेशन रिजर्व क्या हो जाएगा, वो जमीन जो सरकारी है, और कम्युनिटी रिजर्व जो, जो जमीन आप देखोगे किसी कम्युनिटी या किसी प्राइवेट इंडिविजुअल की है। दोनों ही जगह आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे जो कम्युनिटीज वहां पे रह रही है ऑलरेडी, वो उन एरियाज को यूज करती है अपने, आप देखोगे विकास के लिए, अपने रहन सहन के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, ठीक है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसको एक्सप्लॉइट करती है, क्योंकि ऑब्वियसली आपने उसको किसी ना किसी तरीके का प्रोटेक्शन दे दिया है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं कि इंडिया में ये कंजर्वेशन और कम्युनिटी रिजर्व का जो आइडिया था ये कब आया, देखो 1972 में आपके पास सिर्फ नेशनल पार्क और Wildlife Sanctuary का आइडिया आया था। फिर आपने 2002 में, ठीक है, कम्युनिटी रिजर्व और कंजर्वेशन रिजर्व और साथ साथ में सेक्रेड ग्रूव्स, ठीक है, इसका भी आइडिया लेके आया, ठीक है। तो अलग अलग टाइम पे आप देखोगे आइडियाज आते गए और फिर हमने उसमें जो अपना अधिनियम था उसमें संशोधन करते गए और उसमें चीजें ऐड करते गए। तो अगर हम कंजर्वेशन रिजर्व्स की बात करें तो लगभग इंडिया में 100 कंजर्वेशन रिजर्व हैं इस वक्त, जो हमारे मतलब देश का हार्डली पॉइंट वन फाइव प्रतिशत जो होता है वो ऑक्यूपाई करते हैं। और अगर हम कम्युनिटी रिजर्व की बात करें तो 219 कम्युनिटी रिजर्व एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे स्टेट वाइज ब्रेकअप दे रखा है कि भैया कितने आपके कंजर्वेशन या कम्युनिटी रिजर्व है। हम फिर से क्या करेंगे, एक बार एनवीएस की वेबसाइट देखेंगे और एक बार हम डब्ल्यू आई आई, ठीक है, wild life institute of India की वेबसाइट देखेंगे और आप फिर वहां से देखेंगे कि आपकी स्टेट्स में कितने कंजर्वेशन रिजर्व, कितने कम्युनिटी रिजर्व, कितना परसेंटेज एरिया इन सब चीजों में ऑक्यूपाई हो रहा है। तो यहाँ पे देखो आ, हाँ, ये कम्युनिटी रिजर्व और ये तो I think wildlife sanctuaries हैं, ये नेशनल पार्क्स हैं। ये देखो ये अपना है एनविस का वेबसाइट, जैसा मैं आपको हमेशा बताती हूँ, ठीक है। इसमें आप वापस से लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे तो यहाँ पे आप देखो प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क, उसके अंदर आपका national park, wildlife sanctuary हमने देख लिया। अब है कंजर्वेशन रिजर्व, इस पे क्लिक करोगे तो पहले तो आप देखोगे ये आ जाएगा कंजर्वेशन रिजर्व होता क्या है, कम्युनिटी रिजर्व क्या होता है। ये वो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो बेसिकली बफर जोन की तरह, कनेक्शन कॉरिडोर्स की तरह या माइग्रेशन कॉरिडोर की तरह काम करते हैं, ठीक है। अगर ये कंप्लीटली यहाँ पे कोई रहता नहीं है और कंप्लीटली जमीन को सरकार ओन करती है तो कंजर्वेशन रिजर्व हो जाएगा। अगर ये कम्युनिटी ओन करती है तो उसको कम्युनिटी रिजर्व का दर्जा दिया जाता है। ये वही है कि 2002 में हमने अपना जो अधिनियम था उसमें संशोधन किया और इन चीजों को एक्ट ऐड कर दिया, ठीक है। अब फिर से वापस यही है कि 2020 तक के डेटा के हिसाब से आप देखो नीचे जाओ तो यहाँ पे 97 दिखा रहा है, लेकिन लगभग हमारे इंडिया में 100 कंजर्वेशन रिजर्व एग्जिस्ट करते हैं। यहाँ देखो स्टेट वाइज यहाँ पे नाम दे रखा है, नोटिफिकेशन दे रखा है, तो यहाँ पे आप अपनी स्टेट देखोगे और आप देखोगे कि आपकी स्टेट में कितने कंजर्वेशन रिजर्व आते हैं। यहाँ पे देख लो, ठीक है, हर स्टेट में नहीं मिलेगा लेकिन आपको कुछ स्टेट में जरूर मिल जाएगा, ठीक है। फिर आएंगे आपके कम्युनिटी रिजर्व, ठीक है।
तो यहीं पे अगर आप देखोगे टाइगर इज, यहीं पे अगर आप एनवीएस की वेबसाइट पे जाओगे तो यहीं पे लेफ्ट हैंड साइड पे कम्युनिटी रिजर्व आता है, इस पे क्लिक करोगे तो आपको कम्युनिटी रिजर्व्स का जो पेज होगा वो खुल जाएगा, ठीक है। एक बार हम देख लेते हैं कि यहाँ पे खुला हुआ, हाँ ये रहा। तो ऐसे आप देखोगे कम्युनिटी रिजर्व का पेज खुल जाएगा। फिर यहाँ पे क्या हो रखा है कि कम्युनिटी रिजर्व में बता रखा है कि डिफरेंस क्या होता है कंजर्वेशन रिजर्व से, ये कब ऐड किया गया, वो सारी चीजें सेम है। फिर आप देखो कि यहाँ पे अगर आप नंबर देखोगे तो लगभग लगभग नीचे की साइड पे जाओगे तो 214 दिखा रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे स्टेट वाइज बता रहा है, जैसे नागालैंड में, मेघालय में, मणिपुर में, हरियाणा, अरुणाचल, तो हार्डली आपको 8-9 स्टेट्स ही मिलेगी जहाँ पे ये कम्युनिटी रिजर्व देखने को मिलते हैं। फिर आप आ जाओ wild life institute of India की वेबसाइट पे, यहाँ पे राइट हैंड साइड में अगर आप जाओगे तो अपना national park wildlife sanctuary हो गया। अब आ जाओ कंजर्वेशन रिजर्व, इस पे क्लिक करोगे तो ये देखो आपको स्टेट्स दे रखी है, हर एक स्टेट पे कितना कंजर्वेशन रिजर्व है वो दे रखा है। ये नंबर देखो आ गया ना 100। मैं वही बता रही हूँ आपको कि मैंने जो ये डेटा अपनी पीपीटी में डाला है वो मैंने अपडेटेड डेटा डाला है आपके आ, इस वाली वेबसाइट से, ठीक है। तो इसलिए ये 2022 तक का डेटा है जो मई 2022 में अपडेट हुआ था। अब मई से दिसंबर तक का डेटा क्या हो जाएगा, वो नेक्स्ट ईयर अपडेट होगा। तो जब आप एग्जाम दे, एग्जाम देने जा रहे हो तो एक बार इन वेबसाइट्स को थोड़ा देख लेना, हो सकता है कि आपकी स्टेट से ही किसी आ, मतलब किसी एरिया को या तो नेशनल पार्क या Wildlife Sanctuary या कंजर्वेशन या कम्युनिटी रिजर्व घोषित किया गया हो। तो ऐसा नहीं हो कि मतलब <laughs> हम बिल्कुल ही अलग ही जोन में चल रहे हो, ठीक है। तो ये यहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। फिर वैसे यहाँ से आप देखोगे कम्युनिटी रिजर्व, इस पे सॉरी, तो इस पे जब अगर हम क्लिक करेंगे, हाँ तो ये चलना तो चाहिए, तो देखो ये कम्युनिटी रिजर्व यहाँ से आ जाएगा। ये कम्युनिटी रिजर्व पे क्लिक किया, ये देखो 219 दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे देखो स्टेट वाइज बता रहा है, मैंने बोला ना हार्डली 8 या 9 ही स्टेट्स हैं जहाँ पे आपको कम्युनिटी रिजर्व देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम देखो नागालैंड में देखने को मिल रहे हैं 114, और अगर हम कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो ये मैक्सिमम कौन सी स्टेट में आपको देखने को मिल रहे थे, 32 जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो ऐसे आपको बस इन्फॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट करती जानी है, ठीक है। आपने देख लिया कि आपकी स्टेट की कौन सी इन्फॉर्मेशन है। ये देखो मैंने यहाँ पे वैसे तो स्क्रीनशॉट भी डाल दिया है, तो इससे आपको आसानी रहेगी, ठीक है। अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट टाइप के इन सीटू संरक्षण के आप देखोगे प्रकार की तरफ, जो है आपका Biosphere Reserve, ठीक है, जिसको हम लोग जैव आरक्षित क्षेत्र भी बोलते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट है ये याद रखना, ये इंडिया में ओरिजिनेट नहीं हुआ था। ये कॉन्सेप्ट जो अपनी यूनेस्को करके एक संगठन है, ठीक है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, उन्होंने बेसिकली ये कॉन्सेप्ट दिया था। उन्होंने एक प्रोग्राम चालू किया था जिसका नाम था मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, ठीक है, जिसके अंदर वो ये बता रहे थे कि बहुत सारे जो प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, ठीक है, उनमें क्या होता है, कुछ ना कुछ तरीके से ह्यूमंस के साथ इंटरेक्शन रहता है। तो आप कैसे किसी एरिया को कंजर्व कर सकते हो, उसका प्रोटेक्शन कर सकते हो, उसका संरक्षण कर सकते हो, इस ह्यूमन एनिमल लिंक को, इस ह्यूमन बायोडाइवर्सिटी लिंक को मेंटेन करते हुए, तो उसको हम लोग बोलते हैं Biosphere Reserve, ठीक है। तो ये लार्ज एरियाज हो जाएंगे प्रोटेक्टेड लैंड के, जहां पे आप कंजर्व करते हो wild life, plant and animal resources को, और साथ ही साथ में जो ट्रेडिशनल तरीका होता है वहां पे लोगों के रहने का, उसका भी संरक्षण करते हो। मतलब अभी तक हमने क्या पढ़ा था, national parks, wildlife sanctuaries, ये कंजर्वेशन रिजर्व, कम्युनिटी रिजर्व, जहां पे हमारा मेजर फोकस सिर्फ वन्य जीव को प्रोटेक्ट करना था। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो कि हमें जो ये ह्यूमंस का इंटरेक्शन है, जो वहां पे ह्यूमंस रह रहे हैं, उनको भी प्रोटेक्ट करना है, उनकी जो कल्चरल हेरिटेज है, उनकी जो आप देखोगे साइंटिफिक नॉलेज है, उसको भी प्रोटेक्ट करना है। अब याद रखना है जो Biosphere Reserve होता है ये आपके वन्य जीव अभ्यारण्य, नेशनल पार्क से काफी बड़ा एरिया होता है, ठीक है। एक ना Biosphere Reserve के अंदर बहुत सारे नेशनल पार्क या Wildlife sanctuaries आ सकते हैं। जैसे आपका नेशनल पार्क या Wildlife sanctuary में अपनी कोर या बफर स्ट्रैटेजी चलती थी, वैसी Biosphere Reserve में आपकी स्ट्रैटेजी चलती है जिसको हम बोलते हैं CBT, core buffer and transition. सबसे अंदर वाला एरिया कोर, जो कि या तो एक नेशनल पार्क या Wildlife sanctuary का दर्जा रखता होगा ताकि उसको एब्सोल्यूट लीगल प्रोटेक्शन दिया जा सके। उसके बाहर का एरिया बफर, जहां पे आपका मिनिमम एक्टिविटीज रहेगा, और उसके बाद का एरिया ट्रांजिशन, मतलब यहाँ से आप अपने जो होता है ना कम प्रोटेक्टेड एरियाज की तरफ जा रहे हो, तो यहाँ पे scientific activities, research activities, human interference, वो सब भी बढ़ जाता है इस ट्रांजिशन जोन में। ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है, जब आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रांजिशन कर रहे हो, हाईली प्रोटेक्टेड एरिया से बिल्कुल ही नॉन प्रोटेक्टेड एरिया के बीच में से आप ट्रांजिशन कर रहे हो, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये वाला हो जाएगा। कोर एरिया में फिर से वही है कि बिल्कुल भी कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं होती है। बफर एरिया में आप ये सब रिसर्च, मॉनिटरिंग वगैरह कर सकते हो, और ट्रांजिशन एरिया में आप थोड़े बहुत ह्यूमन सेटलमेंट्स भी यहाँ पे टूरिज्म वगैरह भी करवा सकते हो, ठीक है। तो ये कोर बफर ट्रांजिशन की जो स्ट्रैटेजी थी ये आपको Biosphere Reserve यानी जैव आरक्षित क्षेत्रों में मिलेगी, जो यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम से आती है। अगर हम इंडिया में बात करें तो इंडिया में आप देखोगे वैसे टोटल अगर हम बोले कि हमारी सरकार ने कितने घोषित करे हैं, तो हमारे यहाँ पे 18 Biosphere Reserve घोषित हुए हैं, लेकिन उसमें से इंटरनेशनली जो यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में आते हैं वो कितने हैं, 12। ये फर्क समझो भाई, कोई भी कंट्री चाहे तो ऑब्वियसली ना Biosphere Reserve तो घोषित कर ही सकती है। मैंने इन चार नेशनल पार्क्स के जो आसपास का एरिया था उस पूरे बड़े एरिया को मैंने एक Biosphere Reserve घोषित कर दिया, लेकिन जरूरी नहीं है जो मैंने घोषित किया है वो बेसिकली जो UNESCO man and biosphere programme की गाइडलाइंस होती है वहां पे मैंने सबमिट किया तो वहां से अप्रूव हो जाए, ठीक है। तो ऐसे तो हमारे देश में 18 Biosphere Reserves हैं, लेकिन उसमें से कितने यूनेस्को वाले प्रोग्राम के अंदर आते हैं, 12, ठीक है। अगर मैं आपसे ओल्डेस्ट Biosphere Reserve की बात करूं तो वो हो जाएगा आपका नीलगिरी Biosphere Reserve, जो 1986 में Biosphere Reserve का दर्जा दिया गया था। ये तीन स्टेट्स में आता है। तो अगर आप ये देखोगे तो ऐसा मैप है, ठीक है। तो ये आपको पता है केरला, तमिलनाडु और यहाँ पे कर्नाटका, तो इन तीनों के जंक्शन पे यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स वाले रीजन में ये आता है, ठीक है। अब क्या होता है कि Biosphere Reserve में आप देखोगे हर Biosphere Reserve में कोई ना कोई एक की एनिमल स्पीशीज है जो वहां पे ही पाई जाएगी, हो सकता है कि वो वहां पे एंडेमिक भी हो। जैसे यहाँ पे आपको नीलगिरी ताहर, तो ये ताहर की जो स्पीशीज है ये सिर्फ आपको नीलगिरी में ही मिलती है, इसलिए इसका नाम भी नीलगिरी ताहर है। एक लायन टेल्ड मकाओ जो आपका बंदर जैसा दिखता है, वो स्पीशीज भी आपको सिर्फ यहीं देखने को मिलती है। वैसे ही आपका एक है नंदा देवी Biosphere Reserve. ये नंदा देवी जो है बेसिकली आपको उत्तराखंड में देखने को मिलता है। आपको पता है नंदा देवी तो एक पर्वत का भी नाम है, ठीक है। और यहाँ पे आपको स्नो लेपर्ड, ब्लैक बेयर ये सब देखने को मिल जाएगा। फिर एक है आपका गल्फ ऑफ मन्नार जो इस साइड आता है तमिलनाडु में, ठीक है। यहाँ पे आपको वो सी काउ ड्यूगोंग मिल जाएगी जो तमिलनाडु के आसपास आपको कोस्टल एरिया में मिलती है। फिर एक है आपका नोकरेक जो मेघालय वाले रीजन में आता है, गारो हिल्स पे, ठीक है। आपको पता है ना मेघालय में गारो, खासी, जयंतिया, तो गारो हिल्स में आपको ये नोकरेक देखने को मिलता है। और यहाँ पे रेड पांडा, ठीक है, बहुत ही क्यूट सा दिखता है, वो स्पीशीज यहाँ पे देखने को मिलती है। फिर एक है आपका सुंदरबंस, आपको पता है पूरा मैंग्रोव एरिया हो जाएगा जो आपका डेल्टाइक एरिया होता है वेस्ट बंगाल में, यहाँ पे आपको क्रोकोडाइल्स और रॉयल बंगाल टाइगर देखने को मिलते हैं। फिर है आपका मानस जो आपको असम स्टेट में मिलता है, जो टाइगर्स के लिए, गोल्डन लंगूर्स के लिए, रेड पांडा के लिए काफी फेमस है। फिर है आपका सिंपली, ये मानस वही है जहां से ब्रह्मपुत्रा रिवर भी निकलेगी, ठीक है। फिर है आपका सिंपलीपाल उड़ीसा में, यहाँ पे आ जाएगा। ये बेसिकली आप देखोगे यहाँ पे आपको बंगाल टाइगर्स, एलिफेंट्स ये सब देखने को मिल जाएंगे। फिर आपका अरुणाचल प्रदेश में एक है दिहांग दिबांग करके, ये आपको ऊपर की साइड पे मिल जाएगा। बेसिकली ये माउंटेन रीजन है, वहां पे आपको देखने को मिलता है। फिर मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे तीन Biosphere Reserve है, एक है आपका अचनार अमरकंटक, एक है आपका पन्ना और एक है आपका पंचमढ़ी। पन्ना लेटेस्ट है जिसको Biosphere Reserve का दर्जा दिया गया है और जो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम द्वारा भी आ, मतलब नोटिफाई कर दिया गया है, ठीक है। तो तीन Biosphere Reserve देखने को मिलते हैं। पंचमढ़ी में आपको पता है एक फ्लाइंग स्क्विरल देखने को मिलती है। अचनार अमरकंटक वो रीजन है जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच में लगता है, और पन्ना जो एक टाइगर रिजर्व है ऑलरेडी, और जहां पे आप देखोगे ऑलमोस्ट टाइगर्स खत्म हो गए थे, फिर वापस वहां पे कंजर्वेशन एफर्ट्स की वजह से टाइगर्स वापस वहां पे आए हैं, ठीक है, ये रहा, ठीक है। फिर आपका सिक्किम में देखोगे तो कंचनजंगा एरिया को हमने Biosphere Reserve का दर्जा दे रखा है, वहां पे भी स्नो लेपर्ड्स क्योंकि बहुत ही हाई एल्टीट्यूड है और रेड पैंडा आपको देखने को मिलता है, ठीक है। फिर यहाँ पे आ, ये कच्छ वाला जो रीजन है गुजरात का, वहां पे आपको वाइल्ड एस, ठीक है। अच्छा जरा मुझे बताना कि इंडियन जो वाइल्ड एस होता है उसको हम लोग लोकल गुजराती लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, जरा बताना ये मुझे कि इसको हम लोग लोकल जो लैंग्वेज होती है उसमें इसको एक बहुत ही स्पेसिफिक नाम होता है इस वाइल्ड एस का, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है। फिर है आपका कंचनजंगा, ठीक है। तो कंचनजंगा अगर आप देखोगे, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, एक हिमाचल प्रदेश में अपना कोल्ड डेजर्ट वाला इलाका होता है जहाँ पे स्नो लेपर्ड्स बहुत देखने को मिलता है क्योंकि ये 3000 मीटर के एल्टीट्यूड के ऊपर होता है, ठीक है। फिर तमिलनाडु, अगर ये केरला का एक बीच का एरिया है जिसपे यूपीएससी ने भी एक बार क्वेश्चन पूछा था, क्योंकि ये आ, मतलब 2011 में नोटिफाई किया गया था। ये था अगस्त्यमलाई Biosphere Reserve, ठीक है। ये जो है वेस्टर्न घाट्स वाले एरिया में आपको देखने को मिलता है। फिर अंडमान एंड निकोबार में जो अपने ग्रेट निकोबार आइलैंड्स है वहां पे भी आपको उसको भी Biosphere Reserve का दर्जा दिया गया है। वैसे ही असम में एक डिब्रू शाइकोवा करके जगह है जहाँ पे गोल्डन लंगूर्स देखने को मिलते हैं, उसको भी हमने Biosphere Reserve का दर्जा दिया है। तब आंध्र प्रदेश में शेचलम हिल्स, जहाँ पे आपको एक ट्री है जो आप देखोगे यहीं पे पाया जाता है, रेड सैंडलवुड करके, ये इसके लिए काफी फेमस है, जिसकी बहुत ज्यादा बीच में स्मगलिंग भी हो गई थी, तो वो वाले एरिया को भी हमने Biosphere Reserve का दर्जा दिया है। और पन्ना आपका लेटेस्ट है जो कि मध्य प्रदेश में है, जो आपको पता है कि केन रिवर का जो कैचमेंट एरिया है वहां पे है। ये बिल्कुल सही है, ये वही केन रिवर है जिसको हम लोग केन बेतवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट से बात कर रहे थे, ठीक है। तो ये वही वाला पन्ना हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो Uh, ये तो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो है यूनेस्को का, मैंने यहाँ पे क्या करा है, मैंने आपको 18 के 18 जो Biosphere Reserve थे वो मेंशन कर दिए हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ 12 ही हैं जो यूनेस्को के प्रोग्राम में आते हैं, तो वो हम अभी देखेंगे इसमें कौन से कौन से आते हैं। लेकिन ये जो यूनेस्को का प्रोग्राम था ये याद रखना 1972 में चालू हुआ था। आइडिया ये था कि हमें एक साइंटिफिक तरीके से कंजर्वेशन करना है, संरक्षण करना है, बेसिकली ऐसे आ, मतलब इस तरीके से संरक्षण करना है कि लोग और उनका पर्यावरण, वन्यजीव और उनका पर्यावरण, और लोग और वन्यजीव के बीच में जो ये इंटरलिंकिंग है हम सबको प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि यूनेस्को ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत सारे जो एरियाज होते हैं उनको Biosphere Reserve, मतलब मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंदर Biosphere Reserves का दर्जा देता है। तो ऐसे करके आप देखोगे एक वर्ल्ड नेटवर्क बनता है Biosphere Reserve का। तो अगर हम ऑल ओवर वर्ल्ड की बात करें तो लगभग लगभग 134 कंट्रीज में 738 Biosphere Reserve घोषित करे हैं। इंडिया में अगर मैं बात करूं तो 12 Biosphere Reserve है जो इस प्रोग्राम के अंडर आते हैं। अब कुछ Biosphere Reserve जो होते हैं वो आप देखोगे ट्रांस बाउंड्री होते हैं, मतलब वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री के बीच में होते हैं, मतलब ट्रांस बाउंड्री साइट्स होती हैं वो, ठीक है। एक बाउंड्री से दूसरी, एक कंट्री से दूसरी कंट्री की के मतलब दोनों तरफ वो लाई करती है, ठीक है। तो इंडिया में ऐसी कोई ट्रांस बाउंड्री साइट अभी तक घोषित नहीं करी गई है, लेकिन ऑल ओवर वर्ल्ड में 22 ट्रांस बाउंड्री साइट्स एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने बता रखा है कि कौन से वो 12 हैं जो इस वर्ल्ड नेटवर्क के अंदर आते हैं। अब आप क्या करोगे, आप ये बनाओगे इंडिया का मैप, ठीक है, और इंडिया के मैप के अंदर आप देखोगे मेंशन करोगे। इनफैक्ट जो भी आपके नेशनल पार्क्स हैं, Wildlife sanctuaries हैं, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि आप हमेशा उनको मैप पे बना के याद करो, क्योंकि उससे क्या होगा, चीजें लंबे टाइम तक रिटेन रहती है। जब आप किसी चीज का डायग्राम, उसका ज्योग्राफिकल लोकेशन, ठीक है, ये सब देख लेते हो ना, तो आपकी इमेज बन जाती है आपके दिमाग में, और उसको वापस से आप देखोगे निकालना काफी ईजी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपके मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में जैसे नंदा देवी हो जाएगा, आप कैसे याद करोगे, सबसे पहले था अपना नीलगिरी, ठीक है, एक ही हो गया, दूसरा हो गया नंदा देवी, तीसरा हो गया सुंदरबन, चौथा हो गया सिंपलीपाल। मेरे साथ करते जाओ ये, और ये स्टेट्स, चलो हम क्या करते हैं, मैं आपके साथ एक्सरसाइज करती हूँ, आप इंडिया का मैप बनाओ, ठीक है, मेरे साथ ही, और इस इंडिया के मैप में आप लोकेशन मेंशन करते जाओ। नंदा नंदा देवी उत्तराखंड में है तो यहाँ पे आप लिखोगे नंदा देवी और यहाँ पे उत्तराखंड, ठीक है। यहाँ पे नीलगिरीज और यहाँ पे तीन स्टेट्स है, केरला, कर्नाटक और तमिलनाडु, ठीक है। फिर आपका ये वाला एरिया सुंदरबंस, ये है आपका वेस्ट बंगाल। फिर ये है आपका सिमलीपाल उड़ीसा, तो ये हो गई चार स्टेट्स। फिर यहाँ पे सिक्किम में आ जाएगा कंचनजंगा और सिक्किम, ठीक है। फिर यहाँ पे आएगा आपका नोकरेक मेघालय, तो ये हो गया एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, छह हो चुकी है अपनी। फिर अब आ जाओ यहाँ पे एमपी में, यहाँ पे आ गया पन्ना एमपी, अचनार अमरकंटक, वो एमपी और छत्तीसगढ़ दोनों है, सात और आठ हो गया, ठीक है। फिर आ जाओ आप यहाँ पे केरला तमिलनाडु के बीच में अगस्त्य मलाई, ये हो गया नौ, ठीक है। दसवां हो गया गल्फ ऑफ मन्नार वाला, ओके। फिर आप देखोगे, सॉरी एमपी में एक और है ना पंचमढ़ी वाला, वो जाएगा आपका ग्यारह, और फिर आपका एक रह जाएगा अंडमान एंड निकोबार वाला, यहाँ पे ग्रेट निकोबार वाला बारह, ठीक है। तो ये बारह जो अपने Biosphere Reserve है वो अपने यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में आते हैं। अब इसके अलावा जैसे अपन ने कोल्ड डेजर्ट वाला पढ़ा था, अपने गल्फ ये अपन ने कच्छ कच्छ वाले रीजन का पढ़ा था, अपन ने शेचलम हिल्स वाला पढ़ा था, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, उसके अलावा जो अपने बचते हैं ना छह, वो बेसिकली Biosphere Reserve तो है लेकिन वो यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में नहीं आते हैं, ठीक है। अभी पन्ना टाइगर रिजर्व के बारे में मैंने इन्फॉर्मेशन क्यों लिखी है, क्योंकि ये अभी ट्वेल्थ Biosphere Reserve है इंडिया का। वैसे तो एटीन्थ Biosphere Reserve है, लेकिन इंडिया का ट्वेल्थ Biosphere Reserve है जो UNESCO man and biosphere programme के अंदर आया है। तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, स्पेसिफिकली तब जब आप इस स्टेट को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये देखो, ये 2020 में ऐड हुआ है। ये अगर पन्ना टाइगर रिजर्व की बात करें तो ये जो दो बायोजियोग्राफिकल जोन्स होते हैं, एक तो सेंट्रल हाईलैंड वाला, एक डेक्कन पेनिनसुला वाला, इन दोनों के बीच में लाई करता है। ये आप देखोगे काफी प्रोटेक्टेड है, इसमें बहुत सारा आपको अलग अलग यूजेस देखने को मिल जाएंगे। ये पन्ना टाइगर रिजर्व है, मतलब इसको यहाँ पे टाइगर स्टेट है, तो यहाँ पे टाइगर्स आपको देखने को मिलेंगे। इसमें आपको पन्ना नेशनल पार्क भी मिलेगा और आपको गंगाऊ सेंचुरी भी देखने को मिलती है, ठीक है। और क्योंकि ये टाइगर रिजर्व है तो टाइगर रिजर्व में एक कोर एरिया होता है जो कि क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट होता है, जो कि बेसिकली सिर्फ टाइगर्स के मूवमेंट के लिए, उनके संरक्षण के लिए होता है। वहां पे कोई भी तरीके की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है, ठीक है। हम फिर से इस चीज को क्या करेंगे, हम एक बार वेबसाइट से देखेंगे ताकि आपको आइडिया लग जाए कि इंफॉर्मेशन कहाँ से ली जा रही है। हम गूगल बाबा खोलेंगे, ये देखो wildlife institute of India है, इसमें अगर आप देखोगे तो आपको Biosphere Reserve यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। तो हमारे पास अब जो इन्फॉर्मेशन का स्रोत है वो है आपका <laughs> एनविस वाला वेबसाइट, तो यहीं पे जाएंगे हम। ये देखो, तो ये आप वापस से एनविस वाला वेबसाइट खोलोगे तो यहाँ से आपको लेफ्ट हैंड साइड पे जाओगे तो Biosphere Reserve मिलेगा, इस पे क्लिक करोगे तो ये देखो ये पढ़ सकते हो कि ये वो साइट्स होती हैं जो किसी कंट्री के द्वारा और एस्टैब्लिश की जाती है और रिकॉग्नाइज की जाती है इस प्रोग्राम के अंदर। 1971 में ये प्रोग्राम चालू हुआ था। इसका काम ही यही था कि हमें जो वाइल्ड लाइफ है उसको उसके सारे फॉर्म्स में, उसके सारे सपोर्ट सिस्टम के साथ, उसके पूरे एनवायरनमेंट में प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। ये देखो पहला जो Biosphere Reserve था पूरे विश्व का वो 1979 में आया था, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था कितनी साइट्स थी, जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कितनी साइट्स थी। और ये देखो उन्होंने लिंक दे रखी है यूनेस्को वाली। इनफैक्ट मैं आपसे कहूंगी कि इन लिंक्स को जरूर खोला करो क्योंकि यहाँ से आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मिलती है। ओहो, ओके, तो नाउ नेट इज गॉन, तो ये वाली लिंक हम बाद में ही खोल पाएंगे, लेकिन एक मिनट, हाँ तो ये देखो इस लिंक को जब आप खोलोगे यूनेस्को वाली तो आपको इजीली यहाँ से मिल जाएगा कि Biosphere Reserves का क्या स्टेटस है। अब आपको उतना करने की जरूरत है ही नहीं, आप एक्चुअली यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिख रहा है 18, फिर यहाँ पे आपको ईयर भी बता रखा है कि कौन सा कब नोटिफाई हुआ है। अब इसमें देखो लेटेस्ट आपको जो पता लगेगा ये पन्ना वाला एरिया है, ठीक है, ये 2020 में इसको नोटिफाई किया है और ये बता रहा है कि कौन से एरियाज में लाई करता है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन काफी हद तक सब सफिशिएंट भी है, ठीक है। और यहाँ पे देखो उन्होंने पूरा इंडियन इंडिया के जो Biosphere Reserve है इस पे पूरा एक डॉक्यूमेंट भी दे रखा है। आप इसको चाहो तो आराम से खोल के आप अपनी स्टेट का जो भी Biosphere Reserve है उसके बारे में यहाँ से इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, ठीक है, समझ में आया। और पन्ना के बारे में जरूर पढ़ लेना स्पेसिफिकली जब आप इस स्टेट से बिलोंग करते हो, ओके। और फिर आज हम अपनी क्लास में, आज की क्लास में एक लास्ट चीज और पढ़ेंगे, वो है आपका सेक्रेड ग्रोव, जिसको हम लोग पवित्र उपवन कहते हैं, ठीक है। मैंने आपको हमेशा बताया था बेसिकली कुछ ऐसे एरियाज जो आपको थोड़े बहुत फॉरेस्ट टाइप के दिखते हैं, जहाँ पे बहुत ज्यादा वेजिटेशन है, हो सकता है कि कोई वन्य जीव वगैरह भी रह रहे हो, लेकिन इसका कोई ना कोई स्पिरिचुअल या रिलीजियस सिग्निफिकेंस है जो वहाँ के लोगों ने इससे अटैच कर रखा है, ठीक है। जो वहाँ की कम्युनिटी इसको प्रोटेक्ट करती है क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे उनके जो लोकल लोकल जो उनके देवी देवता होते हैं उनका वास होता है। अभी आपने एक मूवी आई थी ना कंतारा, कंतारा मूवी किस किसने देखी जरा बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। तो उसमें भी आपको पता है ना वो उनका एक बहुत बड़ा एरिया होता है जिसमें वो बोलते हैं कि वहां पे एक लोकल डीटी होती है, वो निवास करती है और वो उसके मतलब उनके प्रोटेक्शन के लिए ही होता है। तो वो वाला जो कॉन्सेप्ट है ना वही सेक्रेड ग्रूव्स का भी कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो लोकल कम्युनिटी होती है ना वो बेसिकली बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती है इस एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए, इस एरिया को नर्चर करने के लिए, इस एरिया को बाहर के इन्फ्लुएंसेस से बचाने के लिए कि यहाँ पे कोई भी आके इस एरिया को नष्ट ना कर सके, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीटली आप देखोगे हंटिंग, डिफॉरेस्टेशन, ये सारी एक्टिविटीज बैंड होती हैं। वो यहाँ से अगर कुछ कलेक्ट भी करते हैं तो वो तभी करते हैं जब उनको पता है कि उससे ना इसको नुकसान नहीं पहुंचेगा, ठीक है। वो ऐसे ही आप देखोगे बिल्कुल एक्सप्लॉइट नहीं करते सिर्फ अपनी ग्रीड के लिए। और ये भी आप देखोगे सेक्रेड ग्रूव्स जो है, मैंने बताया ना 2002 में आपने अधिनियम को थोड़ा सा चेंज किया था और इसी के अंदर फिर आपने सेक्रेड ग्रूव्स को भी एक लीगल प्रोटेक्शन और दर्जा दे दिया था। अगर हम इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया में आपको पता लगेगा कि जैसे हिमाचल प्रदेश, केरला, इवन बिहार, बंगाल जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, वहां पे आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा कि सेक्रेड ग्रोव्स का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है। आप किसी गांव वगैरह में जाओगे तो आपको सब दिखेगा कि बहुत सारा जंगल है, बीच में आप देखोगे छोटा सा उन्होंने मंदिर बना रखा है और उस जंगल के आसपास बाउंड्री बना रखी है, वहां पे कोई भी आना जाना अलाउड नहीं है। उन्होंने खुद ही के लोग वहां पे चौकीदार बना के बैठा रखे हैं कि आप वहां पे एक इन टाइमिंग है, एक आउट टाइमिंग है, हर कोई जा नहीं सकता है अंटिल आपको उसका रिलीजियस सिग्निफिकेंस पता हो। जैसे हिमाचल प्रदेश में आप देखोगे highest number of sacred groves आपको इंडिया में देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप देखोगे जैसे शिपिन करके एक एरिया है जिसको वो लोग डियोडार के जो पेड़ होते हैं उसका लार्जेस्ट आप बोल सकते हो कॉन्सेंट्रेशन वहां देखने को मिलता है और वहां के लोग जो होते हैं लोकली उसको प्रोटेक्ट करते हैं। महाराष्ट्र में अगर आप देखोगे, याद रखना वैसे सेक्रेड ग्रोव्स के अलग अलग नाम होते हैं। जैसे आप देखोगे महाराष्ट्र में इनको देवा, देवा, देवराय या फिर देवराय बोलते हैं, ठीक है। बिहार में इनको सरनाज बोलते हैं, जो कि स्मॉल स्मॉल होते हैं, दो से बीस पेड़ ही होते हैं, लेकिन इनको भी आप देखोगे रिलीजियस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है। राजस्थान में इनको ओरांस बोलते हैं, ठीक है। मेघालय में आप देखोगे आपको किंतांग्स मिल जाएंगे बहुत सारे विलेजेस में। तो ये इनके लोकल नाम है, जिस जिस नाम से आप देखोगे वहां के लोकल लोग इनको जानते हैं और इनको प्रोटेक्शन देते हैं। तो ये आपके लिए मैंने एक मैप डाला है, ये सेक्रेड ग्रोव्स का मैप है, जहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई मध्य प्रदेश में कितने हैं, राजस्थान में कितने हैं, हरियाणा में, हिमाचल में, सिक्किम में, असम में, केरला, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका। तो यहाँ पे आप देख सकते हो और यहाँ पे इनके क्या क्या नाम है। ये भाई आपके Prelims पर्सपेक्टिव से फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ओरांस हो गया, मेरे को याद है एक बार Prelims में ही पूछा गया था कि ओरांस का मतलब क्या होता है और लोगों को नहीं पता था। बट अगर आपको ये पता है कि ओरांस जो होता है वो सेक्रेड ग्रोव्स का ही नाम है, तो सेक्रेड ग्रोव्स का अगर आपको पता है तो उसके बारे में आप फिर कोई भी इंफॉर्मेशन लिख के आ सकते हो। जैसे आप देखोगे कर्नाटका में इनको देवर देवरा काडू बोलते हैं, मतलब जहाँ पे अपने जो देवी देवता होते हैं वो निवास करते हैं, ठीक है। वैसे आप देखोगे इनको वेस्टर्न आसाम में थान बोलते हैं, ठीक है, देवराही बोलते हैं महाराष्ट्र में, कोविल काडू बोलते हैं तमिलनाडु में। तो अलग अलग नाम से इनको बुलाया जाता है। तो प्लीज ये टेबल जो है ना नीचे लास्ट में जो राइट कॉर्नर में दे रखी है, ये प्लीज आप एक बार देख लेना, ठीक है। अब मुझे बताओ ये सेक्रेड ग्रोव्स के कोई ना कोई बेनिफिट्स तो हो ही रहे होंगे ऑब्वियसली, इसके अलावा कि भाई आपका पर्यावरण संरक्षण हो रहा है, आपका वन्य जीव का संरक्षण हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन वगैरह नहीं हो रहा है। ऑब्वियसली जो भी आपके याद है हमने provisioning benefits, economic benefits, recreational benefits, ecological benefits जो हमने शुरू शुरू में पढ़े थे, जो M E A millennium ecosystem assessment report आई थी उसने बताए थे बायोडाइवर्सिटी के बेनिफिट्स, वो सारे आप यहाँ पे चेप सकते हो, वो सारे आप यहाँ पे याद कर सकते हो। भाई कोई कोई जगह पे जैसे बिहार में आप देखोगे जो दो से बीस पेड़ उगाए जाते हैं, ये जनरली क्या होता है, मेडिसिनल पर्पस वाले ट्रीज होते हैं जिनसे बहुत सारी मेडिसिन बनती है आयुर्वेद वगैरह की, ठीक है। इनसे आप बहुत सारे sources, wax, honey, latex, gum ये सब निकाल सकते हो, इनको बेच के मार्केट में पैसा कमा सकते हो। ऑब्वियसली पेड़ उगाओगे तो forestation, nutrient recycling, climate, atmosphere change, ये सब चीजों से भी आपको फायदा मिलेगा। पानी रुकेगा, ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा, ठीक है, बहुत सारी बायोडाइवर्सिटी इकट्ठी होगी, एयर प्यूरिफाई होगी, ऑक्सीजन मिलेगा, सीओ टू अब्जॉर्ब होगा। तो वो जितनी भी सारी आपने बेनिफिट्स पढ़े थे वो तो आपको याद रखने ही रखने हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो आज प्रॉब्लम हम फेस करें ना सेक्रेड ग्रोव्स में, वो है थ्रेट्स। वो है कि भैया इनको क्या चुनौतियां हैं कि इनका आप देखोगे एक तो ह्यूमन ग्रीड, ठीक है, बढ़ता हुआ अर्बनाइजेशन, स्पेस के लिए लड़ाई, इनकी कटाई, ओवर एक्सप्लॉयटेशन, पर्यावरण में परिवर्तन, बहुत सारे ऐसी चीजें हैं। एग्जॉटिक स्पीशीज बाहर से आ जाती हैं कई बार, कई बार अपने आप आ जाती है, कई बार हम जानबूझ के लाते हैं। तो ये सभी आप देखोगे चुनौतियां हैं जो कहीं ना कहीं सेक्रेड ग्रोव्स का जो सर्वाइवल है उसको थ्रेटन कर रही है, ठीक है। तो एक बार हम फिर से इसको क्या करेंगे, वो वेबसाइट से देखेंगे ताकि आपको पता लगे कि ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन कहाँ से लेनी है। तो यहाँ पे हम गए गूगल बाबा पे, तो गूगल बाबा पे अगर आप यहाँ देखोगे, देखो ये है आपकी एनविस की वेबसाइट, ठीक है। अब पहली बार ऐसा होगा कि आपको एनविस की वेबसाइट में यहाँ पे सेक्रेड ग्रोव्स का कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा। तो आप क्या करोगे, चूंकि मेरा नेट नहीं चल रहा है अभी, तो आप गूगल पे जाओगे, आप सेक्रेड ग्रोव्स इन इंडिया करके टाइप करोगे और आपको पूरा जो मैंने आपको मैप दिखाया था ना, ऐसा आपको मैप इजीली दिख जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई कहाँ पे कितने सेक्रेड ग्रोव्स हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, देखो यहाँ पे ना वैसे मैंने, मैंने मेंशन कर रखा है और मैंने आपको बोला भी है कि हिमाचल प्रदेश में आपको सबसे ज्यादा सेक्रेड ग्रोव्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ नंबर देखो क्या लिखा है, पांच हजार सेक्रेड ग्रोव्स, ठीक है। तो सबसे ज्यादा सेक्रेड ग्रोव्स कहाँ देखने को मिलेंगे आपको, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो ऐसे आप पूरा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हो, ऑथेंटिक सोर्सेज से लेते हो, तभी आप देखोगे थोड़ा सा आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ भाई मेरी प्रिपरेशन राइट ट्रैक पे चल रही है। इसके अलावा मैंने आपसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे हैं, आप प्लीज इसको कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई कीजिएगा। अपनी स्टेट का नाम लिखने के बाद इनको रिप्लाई कीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इससे बेनिफिट मिल सके। तो फिर से मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।